नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे गाजर का गुलाबजामून, जो कि बहुत ही टेस्टी और यमी होता है। तो इसके लिए हमें लेने हैं पतले वाले गाजर, ज़्यादा मोटे नहीं, क्योंकि पतले होते हैं तो ये मीठे भी होते हैं और इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है। इस गाजर को हम छील के ग्रेट कर लेंगे, बारीक वाले से, बिल्कुल बारीक वाले से, क्योंकि इसे हमें ग्राइंड करना है। तो कटने के बाद क्या होता है कि वो अच्छी तरह से नहीं ग्राइंड हो पाता है। तो ग्रेट कर लेने से हमारा जो गाजर है ना, बहुत बारीक पिस जाएगा। तो थोड़ा तो मेहनत लगता है दोस्तों। तो गाजर का सीज़न है तो एक बार ये मिठाई ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस गाजर को हमें थोड़ा सा पानी डालना है और पानी डाल के इसका अच्छी तरह से एक पेस्ट बना लेना है। तो दोस्तों, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी दे के इसे हमें बारीक पीस लेना है। जितना पानी ज़रूरत होगा हमें डालना होगा। तो देखिए, इस तरह से ये हमारा जो है गाजर का पेस्ट बन के तैयार हो गया है। तो अब करेंगे हम गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे और उसमें डालेंगे हम 2 चम्मच घी डालेंगे और 2 बड़ा चम्मच इसमें हम सूजी डाल के इसको भून लेंगे। तो घी जब गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे सूजी। तो सूजी 2 चम्मच होगा, तो इतने गाजर के लिए 2 चम्मच काफ़ी है सूजी। ज़्यादा सूजी नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारा गाजर का जो फ्लेवर है वो दब जाएगा। तो इस तरह से हम इसे ज़्यादा भुनेंगे नहीं, ज़्यादा कलर नहीं चेंज करना है, इसका कच्चापन चला जाना चाहिए। और इसके बाद इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर 4 बड़ा चम्मच, और उसे भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे और तुरंत डाल देंगे अपना गाजर। तो गाजर डालने के बाद इसे हमें मिक्स करना है और साथ में डालेंगे इसमें हम दूध। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और आधा कप दूध और डालेंगे इसमें। डाल करके इसे अच्छी तरह मिक्स करना है। इसका क्लिप जो है हमारा छूट गया है।
दूध डालने वाला जो क्लिप है ना हमसे छूट गया है, नहीं मिला, तो इसमें आप दूध ज़रूर डाल दीजिएगा 1 कप, और अच्छी तरह से इसे पका लेना है, क्योंकि सूजी फूलेगी तभी हमारा जो गुलाबजामून होगा ना वो सॉफ्ट होगा। तो अब ये अच्छी तरह तैयार हो गया है, तो गैस को कर देंगे बंद और इसे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो गैस को बंद कर देंगे। तब तक क्या करते हैं, हम चाशनी बना लेते हैं अपने गुलाबजामून के लिए। तो 1 कटोरी हम चीनी ले लेंगे और 2 कटोरी इसमें पानी डाल लेंगे। तो चाशनी भी बनते रहेगा इधर। तो इस तरह से हम इसमें मिक्स कर लेंगे और गैस को ऑन कर देंगे। ये धीमी आंच में हमारा जो है ना चाशनी वो बन के तैयार हो जाएगी। तो इधर देखते हैं ये जो हमारा गाजर का मिश्रण है ना, तो ये थोड़ा सा गीला है, इसमें हमें बाइंडिंग के लिए कुछ तो डालना पड़ेगा। तो इसमें हम डालेंगे 2 बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर। तो कॉर्नफ्लोर डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ज़रूरत पड़े तो 1 चम्मच और भी ले लेंगे, लेकिन हमारा 2 चम्मच में ही अच्छी तरह से तैयार हो गया। ये जो मिश्रण है ना सॉफ्ट रहेगा तभी हमारा गुलाबजामून भी सॉफ्ट बनेगा। तो अब क्या करेंगे, हम छोटे छोटे साइज़ का गुलाबजामून जो है वो तैयार कर लेंगे, बना लेंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे, छोटा होगा तो अच्छी तरह से हम इसे तल लेंगे और अच्छी तरह से कुक भी हो जाएगा और सॉफ्ट भी होगा। तो इसी तरह से छोटे छोटे साइज़ का गुलाबजामून हम तैयार कर लेंगे। तो ये गुलाबजामून का टेस्ट थोड़ा अलग होगा और बहुत ही बढ़िया टेस्ट होता है दोस्तों, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा एक बार। और इस तरह से हम गुलाबजामून को, सारे गुलाबजामून को तैयार कर लेंगे। और अब चाशनी की तरफ देखते हैं तो चाशनी अभी भी हमारा अच्छी तरह से कुक नहीं हुआ है। तो इसमें फ्लेवर के लिए हम डाल देंगे छोटी इलायची, जो हरी इलायची है ना 4, उसे क्रश करके डाल देंगे ताकि हमारे चाशनी में इसका फ्लेवर आ जाए।
तो हमें एक तार दो तार की चाशनी नहीं चाहिए, बिल्कुल वैसी चाहिए जैसे कि आप तेल को छूते हैं तो कैसे लगता है चिपचिपा टाइप का, बस वैसा ही हमें चाशनी को हमें तैयार कर लेना है। तो इसके बाद अब हम चलते हैं गुलाब जामुन को फ्राई करने के लिए। तो इसमें हम डालेंगे घी। तो घी से हमारा गुलाब जामुन का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। वैसे आप तेल में भी बना सकते हैं, रिफाइंड ऑयल में। तो तेल जब हल्का सा गर्म हो जाएगा तो एक छोटा सा गुलाब जामुन डाल के हम टेस्ट करेंगे कि ये कहीं फट तो नहीं रहा है या फैल तो नहीं रहा है। तो ये गुलाब जामुन बिल्कुल ठीक है। तो हम क्या करेंगे, धीरे धीरे 4-5 गुलाब जामुन को डालेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में इसे फ्राई करेंगे। तो इस तरह से हमने 5 डाला है और इसे हमें फ्राई करना है। तो मीडियम फ्लेम में या लो फ्लेम में, क्योंकि इसे पकना भी ज़रूरी है। वैसे तो ये आधा तो पक चुका है, लेकिन फिर भी इसे हमें पकाना है, तो लो फ्लेम में ही पकाएंगे और थोड़ा समय लगेगा पलटते हुए। बिल्कुल अच्छा सा देखिए, ये जो पहला है छोटा वाला, ये तो हो चुका है, तो इसे निकाल लेंगे। बाकी भी गुलाब जामुन को हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। पलटते हुए चारों साइड से हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो देखिए इसका कलर आ गया है बहुत ही अच्छा सा। तो इसी तरह से हमें क्या करना है, थोड़ा थोड़ा डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे और इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो बहुत ही अच्छा कलर आ गया। तो अब इसे हमें निकाल लेना है। तो इसी तरह से थोड़ा थोड़ा गुलाब जामुन डालेंगे और इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो इसके बाद दूसरा बैच है, उसे भी हम डाल देंगे। इतना गुलाब जामुन है ना, 3 बैच में बनेगा, क्योंकि थोड़ा जब घी डालिएगा तो थोड़ा थोड़ा ही बनाना होगा। बड़ी कढ़ाई हो तो ज़्यादा तेल लगेगा, फिर वो एक बार में फ्राई हो जाएगा। तब 4 बचे हैं तो तीसरा बैच में ये भी तैयार हो जाएगा। तो सेकंड बैच को भी हमें पलटते हुए फ्राई कर लेना है। तो चाशनी हमारा भी गर्म है और ये हमारे गुलाब जामुन तैयार हैं। तो ये छोटू वाला है।
तो अब इसे क्या करना है, गरम ही चाशनी में हम डाल देंगे ये हमारे गुलाबजामून और डाल के मिक्स कर लेंगे चम्मच से। और मिक्स करने के बाद इसे हम ढक लेंगे। और तीसरा बैच भी हमारा जब फ्राई हो जाएगा तो इसी में हम डाल देंगे। तो इस तरह से जो हमारे गुलाबजामून है ना, अब आराम से 2 घंटे के लिए इसी में हमें सोक करने के लिए रख देना है। और 2 घंटे के बाद हम चेक करेंगे तो देखिए कितने बड़े बड़े से हो गए हैं और हमारा गुलाबजामून बहुत बढ़िया सा अच्छी तरह इसमें जितने भी हैं चीनी के चाशनी है ना, सब एब्जॉर्ब कर लिए हैं। तो अब हम इसे बर्तन में निकालते हैं अपने कटोरे में। और ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी बने हैं। थोड़ा अलग फ्लेवर है गाजर का, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर है दोस्तों। तो इस तरह से देखिए, अब इसके ऊपर थोड़ा सा चाशनी भी डाल देंगे। और ये कोई भी गुलाबजामून गर्मा गर्म सर्व कीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है। और जब भी खाना हो, अगर ठंडा भी हो तो उसे आप गर्म करके ही इसे सर्व कीजिए। तो ये देखिए हमारा जो है गुलाबजामून बहुत ही सॉफ्ट बना है, थोड़ा भी बीच में हार्ड नहीं बना है दोस्तों। तो ये देखिए, अब हमने इसको चाशनी से निकाल करके थोड़े से बादाम के कतरन से इसे सर्व किया है। रेसिपी कैसी लगी है, अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें।